हाय दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sampat sanadhya। दोस्तों आज है संडे और आज मैं आपके लिए, लिए लेके आया हूं आध्यात्म से जुड़ी हुई विषय। दोस्तों आज मैं बात करूंगा भक्ति से संबंधित। दोस्तों क्या भगवान की भक्ति करने से भगवान मिलते हैं? तो मेरा जवाब है दोस्तों को, सिर्फ भगवान की भक्ति करने से भगवान नहीं मिलते हैं दोस्तों। उसके लिए दोस्तों आपको कुछ कर्म भी अच्छे करने पड़ेंगे दोस्तों। सिर्फ भक्ति करने से आप सांसारिक जीवन में सिर्फ भक्ति करते हुए भगवान को नहीं पा सकते दोस्तों। इसके लिए आपको अपने कर्म में सुधार करना पड़ेगा दोस्तों, अपने कर्म अच्छे करते, करने पड़ेंगे दोस्तों। व्यक्ति सुबह शाम आता है, ऑफिस जाता है, उसके बाद सुबह सुबह भगवान की भक्ति करता है एक घंटे, शाम को आता है वापस दस पंद्रह मिनट भगवान की आरती करता है। लेकिन दोस्तों मेरा ये मानना है कि आप एक सेकंड, एक सेकंड ही भगवान का नाम लेना और सिर्फ दिल से ले और अपने माथे में, अपने अभी चक्र में उस भगवान की तस्वीर आए ना दोस्तों, वही आपके लिए काफ़ी है। आप एक घंटे तक भक्ति में बैठे हुए सुबह और आपका माइंड कहीं इधर जा रहा है, कहीं उधर जा रहा है, कहीं बिजनेस में जा रहा है, कहीं परिवार में जा रहा है, कहीं कहीं पे भी जा रहा है, तो दोस्तों मेरी नज़र में वो भक्ति आपकी सफल नहीं है दोस्तों। चाहे थोड़ा सा ही समय व्यतीत करें, लेकिन भगवान से दिल से दिल टच करके करें, वही असली भक्ति है दोस्तों। और साथ में आज मैं आपको बता रहा हूं आपको कि आपको कैसे कर्म करने पड़ेंगे तभी आपकी भक्ति सफल होगी दोस्तों। अदरवाइज आपकी भक्ति कभी सफल नहीं होगी दोस्तों। दोस्तों भक्ति शब्द भज धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है भजना, यानी सेवा करना, आराधना करना किसी। दोस्तों श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि जब भक्त अपनी आराधना से, अपनी भक्ति से, मेरे से साक्षात संबंध स्थापित कर लेता है, वही भक्ति योग कहलाता है। दोस्तों गीता में बारहवां अध्याय पूरा भक्ति के ऊपर है दोस्तों, आप पढ़ना जरूर। मैं कुछ अंश आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, उसको आप विस्तृत पढ़ना, आपको भक्ति की व्याख्या मालूम होगी कि क्या होती है भक्ति। सिर्फ भक्ति करने से कुछ नहीं होता है, उसके साथ में कुछ ऐसे कर्म करने पड़ेंगे आपको दोस्तों, तो आप भगवान को प्राप्त कर पाओगे। दोस्तों सबसे पहले गीता के बारहवें अध्याय में तीसरे और चौथे श्लोक में श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं दोस्तों कि जो भक्त मेरी भक्ति करता है और साथ में सभी मनुष्यों के प्रति समर्पण भाव रखता है दोस्तों, वो मुझको प्राप्त होता है।
दोस्तों, इनका मतलब होता है दूसरों के प्रति द्वेषता नहीं रखना, दूसरों के प्रति समर्पण भाव रखना, दूसरों का जितना हो सके मदद करना, और वो भी दोस्तों अपनी सामर्थ्य के अनुसार। श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना हो सके हो सके लोगों की मदद करो, वो भी एक तरह की भक्ति है दोस्तों, वो भी एक तरह की भक्ति है और उससे आप मुझे पा सकते हो दोस्तों। इसलिए लोगों के प्रति समर्पण भाव रखें। और उसी बारहवें अध्याय के अध्याय में तेरह और चौदहवें श्लोक में एक बात लिखी है, मैं आपको बता रहा हूँ। वो श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि मेरा भक्त किसी भी परिस्थिति में विचलित विचलित नहीं होता है। श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं कि मेरा जो भक्त होता है ना, किसी भी परिस्थिति में विचलित नहीं होता, वो हर परिस्थिति में समभाव रखता है। तो आपको भी किसी भी परिस्थिति में विचलित नहीं होना है दोस्तों, वही समभाव रखना है और भगवान में आस्था रखनी है कि जो होगा अच्छा होगा, प्रभु मेरे साथ है दोस्तों। दूसरा वो कहते हैं श्री कृष्ण कि मनुष्य भक्ति के साथ में दूसरे मनुष्य से द्वेषता नहीं रखे। दोस्तों, आपको भक्ति करनी है, लेकिन साथ में अपने मन को निर्मल रखना है दोस्तों। किसी के प्रति द्वेषता न रखे, स्वच्छ और निर्मल भाव रखे, सभी को अपना समझे, तभी आप भगवान को पा सकोगे दोस्तों। दूसरा श्री कृष्ण कहते हैं सभी जीवों के प्रति दया भाव रखे, सभी के प्रति दया भाव रखे, किसी के प्रति दुर्भाव न रखे दोस्तों। यही गीता के भक्ति योग में श्री कृष्ण ने बताया दोस्तों। और इसके साथ में यह भी बताया कि अहंकार ना करे मेरा भक्त, अहंकार मुक्त हो, अहंकार उसके मन में क्षण मात्र भी ना आए, तभी मैं उसको प्राप्त हो सकूंगा। तो दोस्तों, आपको भक्ति के साथ में अपने मन को निर्मल करना है, अपने, अपने मन में अहंकार नहीं आने देना है। अगर आपको किसी वस्तु के लिए, किसी पद के लिए अगर अहंकार आ गया दोस्तों, तो आपकी भक्ति व्यर्थ है दोस्तों। आप वो भगवान के सामने वो भक्ति कर रहे हैं तो भक्ति मेरी नज़र में, और श्री कृष्ण भक्ति योग में भी कहा है श्री कृष्ण ने कि वो व्यर्थ है दोस्तों। और आत्मसंतुष्टि रखे मेरा भक्त, हर चीज में ये करे वो करे नहीं, आत्मसंतुष्टि रखे। हाँ, लक्ष्य पाना है आपके जीवन में, बहुत बड़े लक्ष्य हो सकते हैं, लेकिन संतुष्टि का भी एक भाव होता है दोस्त। मन को संतुष्ट रखे, तभी आप, आपकी भक्ति सफल हो पाएगी दोस्तों। भक्ति योग के पंद्रहवें श्लोक में एक बात लिखी है दोस्तों, बहुत ही अच्छी बात लिखी है। और श्री कृष्ण उस पंद्रहवें श्लोक में अर्जुन से कहते हैं कि जो भक्त मेरा भक्ति करता है और साथ में मन वचन कर्म से किसी को कष्ट नहीं पहुंचाता है, वो भक्त मुझको प्राप्त होता है। दोस्तों, बहुत ही अच्छी बात कही है भगवान ने, श्री कृष्ण ने।
मन वचन कर्म से किसी का भी बुरा ना करें। अगर आप भगवान की भक्ति करते तो मन वचन कर्म से किसी का बुरा ना करें, हमेशा अच्छा करने की सोचे दोस्तों। जितना हो सके अच्छा करना की, करने की सोचे, अपने अपने कर्म अच्छे करने की सोचे और अपने सामर्थ्य के अनुसार अच्छा करें। जरूरी नहीं है कि आप बहुत से जने सामर्थ्य नहीं होते तो हर कुछ करते, ऐसा न करें दोस्तों। भगवान ने हमेशा कहा है कि अपने सामर्थ्य के अनुसार लोगों की मदद करें, ये ध्यान रखना दोस्तों। और उसी भक्ति योग में अठारहवें और उन्नीसवें श्लोक में कहा गया है कि कुसंगति से डरे। जो मेरा भक्त होता है ना, वो कुसंगति कभी नहीं करता है। दोस्तों, संगत का आपको पता है बहुत बड़ा असर होता है, इसीलिए कुसंगति कभी ना करें दोस्तों, ध्यान रखें, हमेशा अच्छे लोगों के साथ रखें रहें, तभी आपको भगवान और आपकी भक्ति सफल होगी और आप भगवान को पा पाएंगे दोस्तों। दोस्तों, अगर मेरी पर्सनल व्यक्तिगत राय है और मैंने महसूस भी किया है दोस्तों, अगर आप सच्ची भगवान में आस्था रखते हैं और सच्चा भगवान से आमने सामने फेस होते हैं जब आप ध्यान में होते हैं, तो दोस्तों मेरे मन में तो एक बात आती है, आपके मन में आए ना आए दोस्तों, जब कभी मेरे से कुछ गलत कार्य कुछ भी हो जाए, अनजाने में ही होता है, जान करके तो दोस्तों कौन करता है, जो करता है जिनके मन में द्वेष हो, द्वेष होता है। लेकिन दोस्तों कभी भी अगर मेरे मन में जाने अनजाने में गलत कार्य हो जाता है ना दोस्तों, तो जब कभी मैं ध्यान में बैठता हूँ ना दोस्तों, वो कार्य मेरे सामने आ जाता है और प्रभु मुझसे पूछते हैं कि आज तू मेरे भक्ति कर रहा है, लेकिन तूने आज जो गलत कार्य किया है। अपना मन, अपना मन अंदर से बोल जाता है दोस्तों। जब आप प्रभु से साक्षात होते हो, अपना मन बोल जाता है कि यार तूने वो गलत कार्य किया है, तो भगवान क्या कहेंगे। और दोस्तों, जो सच्ची भक्ति करता है ना भगवान की, वो किसी से न डरता है, वो किसी से न डरता है दोस्तों, वो सिर्फ और सिर्फ भगवान से डरता है। और वो कोई भी, भी गलत कार्य करता है ना दोस्तों, उससे पहले वो दुनिया से नहीं डरता है दोस्तों, डरेगा तो भगवान से। वो देखता है कि मुझे कोई नहीं देख रहा है, लेकिन एक अदृश्य शक्ति है जो मुझे देख रही है, और वही शक्ति दोस्तों उसको गलत कार्य करने से रोकती है। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भगवान की भक्ति करते हो, अगर आप भगवान को सच्चे मन से पाना चाहते हो, तो आपको जो मैंने जो कर्म बताए हैं, जो गीता के भक्ति योग में बारहवें के अध्याय में लिखा है, वो आपको अपनाने होंगे दोस्तों। अपने आप को मन वचन कर्म से शुद्ध करना होगा दोस्तों, तभी आपकी भक्ति सफल हो पाएगी दोस्तों, तभी आप अपने भगवान को प्राप्त हो पाएंगे दोस्तों।
इस सांसारिक जीवन में रहते हुए दोस्तों आप भगवान को पा पाएंगे। और अधिक जानकारी के लिए दोस्तों गीता के बारहवें अध्याय में भक्ति योग की विस्तृत व्याख्या की गई है। आप पढ़िए और आपको खुद को महसूस होगा कि मेरे को भक्ति के साथ में और क्या करना चाहिए। इसी के साथ आज यही दोस्तों, नमस्कार।